बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Afaq new sun series, keep learning at home, grade two, subject science. प्यारे बच्चों, आज हम साइंस की बुक का चैप्टर नंबर टू पढ़ेंगे, जिसका टाइटल है बोन्स एंड मसल्स। जी तो बुक का पेज नंबर सिक्स ओपन करें। हम देखते हैं कि आज के चैप्टर में हमने क्या सीखना है। जी तो आज के चैप्टर में हम बोन्स एंड मसल्स के बारे में जानेंगे, बोन्स एंड मसल्स के फंक्शन के बारे में जानेंगे और स्केलेटल सिस्टम कैसे काम करता है इसके बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे। तो प्यारे बच्चों, चैप्टर को शुरू करने से पहले हम एक हदीस का मुताला करते हैं रीड एंड शेयर में। इस हदीस में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान की जिस्म के तमाम हिस्से फ़ना हो जाएंगे सिवाय एक हड्डी के, जो कि रीढ़ की हड्डी के नीचे होती है, और उस हड्डी से अल्लाह ताला क़यामत के दिन इंसान को दोबारा ज़िंदा करेगा। जी तो बच्चों, इस हदीस से हमने चैप्टर का आगाज़ किया। अब हम देखते हैं इस चैप्टर में हमने कौन-कौन से नए वर्ड्स सीखने हैं। जी तो जो की वर्ड्स हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे वो हैं स्केलेटन, बोन, मसल, जॉइंट। जी तो बच्चों, पेज नंबर सिक्स पर सबसे पहले हम बारे में पढ़ते हैं बोन्स यानी हड्डियाँ। इन हड्डियों की मदद से हमारी बॉडी का फ्रेम बनता है, जिसको हम स्केलेटन यानी ढांचा कहते हैं। और इस स्केलेटन से हमारी बॉडी की शेप बनती है, जिसकी मदद से हम एक पोजीशन में खड़े हो सकते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक एक नौजवान शख्स में दो सौ छः हड्डियाँ होती हैं। पेज नंबर सेवन पर हम मसल्स एंड जॉइंट्स के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले देखते हैं जॉइंट्स क्या हैं। The place where two bones meet is called a joint. जहाँ पे दो हड्डियाँ मिलती हैं उस पॉइंट को कहते हैं जॉइंट। जॉइंट का फ़ायदा क्या होता है कि जिस्म का वो हिस्सा आसानी के साथ मूव कर सकता है। जैसे कि आपको पेज नंबर सेवन पर कुछ तस्वीर नज़र आ रही हैं, उसमें एल्बो जॉइंट है, शोल्डर जॉइंट है, एंकल जॉइंट है और नी जॉइंट है। एल्बो जॉइंट और शोल्डर जॉइंट की मदद से हम अपने हाथों को ऊपर नीचे दाएं बाएं मूव कर सकते हैं। इसी तरह एंकल जॉइंट और नी जॉइंट हमें चलने में मदद देते हैं, भागने में मदद देते हैं। जी तो बच्चों, अब हम इसी पेज पर मसल्स के बारे में पढ़ते हैं। Muscles are attached.
to the bones. Muscles हड्डियों के साथ अटैच होते हैं। Muscles and joints work together to move the body. Muscles और जॉइंट्स मिलकर काम करते हैं जिसकी मदद से हमारी बॉडी हरकत करती है। To keep our muscles strong and in a working state we need healthy food and exercise. Muscles को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हमें एक्सरसाइज की ज़रूरत होती है और अच्छी खुराक की ज़रूरत होती है। जी तो बच्चों, इस चैप्टर में हमने बोन्स के बारे में पढ़ा कि हमारी बॉडी में 206 बोन्स होती हैं जिसकी मदद से स्केलेटन बनता है और हमारी बॉडी एक पोजीशन में खड़े होने के काबिल होती है। और हमने ये भी जाना कि दो हड्डियां जहाँ पे मिलती हैं उस पॉइंट को हम जॉइंट कहते हैं जिसकी मदद से हमारा जिस्म मूव कर सकता है। फिर हमने मसल्स के बारे में पढ़ा कि मसल्स और जॉइंट की मदद से हमारी बॉडी मूव करने के काबिल होती है और जितने ज़्यादा हमारे मसल्स स्ट्रॉन्ग होंगे हम उतने ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे और मसल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमें एक्सरसाइज करनी होगी और अच्छी खुराक भी लेनी होगी। जी तो बच्चों, अब हम पेज नंबर एट पर वर्क इट आउट को सॉल्व करते हैं। Locate the muscles, bones and joint. जी तो बच्चों, इस डायग्राम को लेबल करें। जी, लेफ्ट साइड पे सबसे ऊपर जॉइंट, उसके नीचे बोन और राइट साइड पे मसल। जी बच्चों, अब हम पेज नंबर नाइन पर एक्सरसाइज को सॉल्व करते हैं। Answer the following questions. Question number one, what is the job of a skeleton? The answer is the skeleton gives shape to our body and keep us in upright position. Question number two, what do bones do for us? The answer is bones make up our body frame and protect the soft parts inside the body. Question number 3, what would it be like to have no bones in your body? The answer is there would be no proper shape of our bodies without bones. Question number 4, why do we need muscles and joints? The answer is our body cannot move without muscles and joints. Muscles and joints work together to move the body.
B part, choose and write the correct option. Number 1, there are dash bones in the human body. Very good, 206. A dash is a place where two bones meet. Very good, joint. Number 3, the skeleton gives dash to the body. Very nice, shape. Number 4, muscles need dash to become strong. शाबाश, healthy food. Part C, look at the clues below to find the correct words. और वो क्लूज क्या है? Number 1, these help in the movement of body parts. Very good, muscles. Number 2, it gives our body shape. Skeleton. Number 3, this makes our muscles strong. Exercise. Number 4, bones are joined here. Joint. शाबाश। तो प्यारे बच्चों, आज हमने चैप्टर नंबर 2 पढ़ा। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।